himachal प्रदेश में विधानसभा चुनाव के लिए अब कम समय बचा है और तमाम राजनीतिक दल फील्ड में है। जो चुनाव प्रचार अभियान है वो तेज होता जा रहा है और इस बीच आम आदमी पार्टी ने कांग्रेस और भाजपा, जो सत्ताधारी दल भाजपा है और कांग्रेस पार्टी है, उसको चुनौती दी है। क्या है वो चुनौती और इसी विषय पर बातचीत के लिए Khabrain Abhi Tak के साथ मौजूद हैं आम आदमी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सुरजीत ठाकुर, उनसे बातचीत करेंगे। ठाकुर साहब, आपने चुनौती दी है, क्या ये चुनौती है और आपको लगता है कि जो राजनीतिक दल है उसको, इन उन राजनीतिक दलों को ये चैलेंज स्वीकार करना चाहिए?
जी नमस्कार, मैं आपके चैनल के माध्यम से चैलेंज करता हूं इन दोनों पॉलिटिकल पार्टियों को कि himachal प्रदेश के अंदर जिस तरीके से मुख्यमंत्री ठाकुर जयराम यहाँ हर मंच पे जाकर किसानों के हित की बात, शिक्षा, स्वास्थ्य और सड़क की बात करते कि हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया, ये सब झूठ के पुलिंदे हैं। अगर इन्होंने वाकई में ही किया है तो मैं खुली चुनौती इनको देता हूं कि जिस तरीके से हमारे राष्ट्रीय संयोजक श्री अरविंद केजरीवाल जी दिल्ली में जनता के बीच में जा जाकर बताते हैं कि यदि मैंने काम किए तो मुझे वोट देना और यदि मैंने काम नहीं किए तो मुझे वोट नहीं देना, तो क्या हिम्मत है ठाकुर जयराम में कि वो लोगों के बीच में जाकर ये बात बोले, खुले मन से ये बात रखे कि यदि पिछले पाँच सालों में, पौने पाँच सालों में अगर हमने जनता के काम किए हैं तो हमें वोट देना और यदि हमने काम नहीं किए हैं तो हमें वोट मत देना। यह है एक कट्टर ईमानदार पार्टी की बात कि जिस तरीके से आम आदमी पार्टी लोगों के बीच में जाकर ठोक कर बोलती है कि यदि हमने काम किए हैं तो हमें वोट देना और नहीं किए तो मत देना, इन पॉलिटिकल पार्टियों में हिम्मत नहीं है। दूसरी ओर कांग्रेस है, मैं कांग्रेस को भी ये चेतावनी देना चाहता हूं कि जिस तरीके से आप himachal प्रदेश की जनता को गुमराह करने की बात कर रहे हो कि हम तीन सौ यूनिट बिजली के दे देंगे, ये ऐसे लोग देंगे जिन्होंने himachal प्रदेश को सत्तर हजार करोड़ से ज्यादा का कर्जा दिया है। पिछले तीस साल का अगर इतिहास देखें तो हर बार यहाँ सरकार बदली है, सत्ता बदली है, हर पांच साल में यहाँ दूसरी पार्टी की सरकार बनी है और ऐसा नहीं है कि इन दोनों पॉलिटिकल पार्टियों ने कहीं पे भी इस कर्जे को रोकने की या कम करने की कोशिश की हो, बढ़ाया है। हर बार जब भी सत्ता जाती है पांच से सात सौ सात हजार करोड़ का कर्जा बढ़ाकर himachal प्रदेश की जनता के ऊपर चढ़ाकर जाते हैं। तो यदि ये देना चाहते हैं और यदि ये आम आदमी पार्टी को कॉपी कर रहे हैं, करना चाहते हैं तो अच्छी बात है, पर उन लोगों की क्या गलती है, उनका क्या गुनाह? जैसे छत्तीसगढ़ और राजस्थान में कांग्रेस की सरकार है, उन लोगों को नहीं मिलना चाहिए तीन सौ यूनिट फ्री? क्या वहां की माता बहनों को आत्मनिर्भर होने के लिए, आत्मसम्मान के लिए जो ये पंद्रह सौ रुपये himachal प्रदेश में बात करें कि हम पंद्रह सौ पर रुपए माता बहनों को देंगे, तो क्या उन माता बहनों को जो छत्तीसगढ़ की हैं, जो राजस्थान की है, क्या उन्हें नहीं मिलना चाहिए? तो ये जिस तरीके से himachal प्रदेश की जनता को गुमराह कर रहे हैं, तो मैं आपके चैनल के माध्यम से himachal प्रदेश की जनता को भी बताना चाहता हूं कि इन नकली, इन डुप्लीकेट, इन सत्ता के नशेड़ी लोगों से आपको बचना है। ये सिर्फ himachal प्रदेश के अंदर आम आदमी पार्टी को रोकना चाहते हैं कि आम आदमी पार्टी ना आए, क्योंकि जिस तरीके की सुख सुविधाएं दिल्ली के अंदर लोगों को मिल रही है, जिस तरीके से पंजाब में लोगों को मूलभूत सुविधाओं का आ, मिल रही है, उस तर्ज पर himachal प्रदेश की जनता को ना मिले। himachal प्रदेश की जनता भी मोहताज रहे, इनके आगे गिड़गिड़ाती रहे और इनकी राजनीतिक रोटियां इसी तरीके से सेकती रहे।
आपने राजस्थान और छत्तीसगढ़ का जिक्र किया है, वहाँ पर ओल्ड पेंशन स्कीम बहाल हुई है, सरकार ने फैसला किया है, आम आदमी पार्टी का इस पर क्या स्टैंड है?
देखिए, जो ओल्ड पेंशन की आप बात कर रहे हैं, इसके ऊपर स्टडी चल रही है, अभी ड्राफ्टिंग हो रही है, सारे हमारे जो नेशनल लेवल के नेता हैं वो सब चीज़ें इस पे काम चल रही है। बहुत जल्दी जो भी इसके ऊपर निर्णय आएगा हमारी पार्टी की ओर से, हम सबसे पहले आपको बता देंगे।
क्योंकि गारंटी देने का जो इस सिलसिला चला है, आम आदमी पार्टी ने शुरुआत की थी, अब कांग्रेस भी गारंटी दे रही है। भाजपा नेता कह रहे हैं कि ये राजनीति को दूषित करने की कोशिश हो रही है, गारंटी जो है ये कहीं ना कहीं जो लोगों को गुमराह करने की कोशिश राजनीतिक दल कर रहे हैं, आपको लगता है ऐसा है?
देखिए, भाजपा को मैं जवाब देना चाहता हूं कि जिस तरीके से आम आदमी पार्टी बोलती है वो करती है। यदि ये बोलते हैं कि फ्री की रेवड़ियां बांटी जा रही है, तो हमने जनता से जो वादे दिल्ली में किए थे वो हमने पूरे कर दिए। पंजाब के लिए जो हमने बोला है वो हम लोग पूरे कर रहे हैं, ज़्यादातर हमने उसमें से पूरे कर भी दिए हैं। पर मैं आपके माध्यम से भाजपा से ही पूछना चाहता हूं कि जो पंद्रह लाख का आपने पूरे हिंदुस्तान के लोगों को जो पापड़ बेचा था वो कहाँ है? उसको बोलते हैं फ्री की रेवड़ियां। आप मित्रों का हजारों करोड़ रुपया माफ कर देते हैं, उसको बोलते हैं फ्री की रेवड़ियां। क्योंकि जो पैसा जनता का है, जो टैक्स से पैसा इकट्ठा होता है देश के अंदर में, अरविंद केजरीवाल जी लोगों का पैसा लोगों के ऊपर खर्च कर देते हैं और भारतीय जनता पार्टी, मोदी सरकार जो है वही पैसा अपने दोस्तों का कर्ज माफ करने के लिए यूज करती है। तो इस तरीके से जो इनके वादे हैं, जो इनकी बातें हैं और जिस तरीके का ये आरोप लगाते हैं कि आम आदमी पार्टी जो बोलती है वो करती है और जो नहीं करती और जो नहीं कर सकती वो बात नहीं करते।
ठाकुर साहब, क्योंकि एक डेढ़ महीना बचा है आचार संहिता लगने में, तो ऐसे में कैंडिडेट किस तरह से आम आदमी पार्टी देगी? क्या उसको लेकर कोई सर्वे चल रहा है या फिर आपकी नज़र भी कांग्रेस और भाजपा के कैंप में है कि वहां से कोई नाराज होगा उसको अपने साथ जोड़ेंगे?
ये बिल्कुल नहीं है। हमारे पास इस टाइम पे जो कैंडिडेट का जो सिलेक्शन है पिछले तीन महीने से प्रोसेस है, एक लंबा प्रोसेस है। हमारे पास रातों रात कोई यहाँ पर ऐसा चैन सिस्टम नहीं है जैसा कांग्रेस और भाजपा के अंदर है। भाजपा और कांग्रेस के अंदर कोई बड़ा धन्ना सेठ हो या तीन बार का जीता हारा हुआ एमएलए हो या किसी मंत्री का बेटा हो या किसी राजा या रानी का कोई बच्चा हो, ऐसे लोगों को ये लोग टिकट देते हैं। हमारा एक रेगुलर प्रोसेस है जो पिछले तीन महीने से लगातार चल रहा है। बहुत जल्दी हमारी भी लिस्टें आनी शुरू हो जाएगी, इसके ऊपर काम चल रहा है और उस प्रोसेस जैसे ही पूरा जिस इस विधानसभा में होगा उसी हिसाब से हमारा ये अनाउंसमेंट टिकटों की भी हो जाएगी।
बिल्कुल, ये थे सुरजीत ठाकुर जो अध्यक्ष हैं himachal प्रदेश आम आदमी पार्टी के। इन्होंने कहा कि जो टिकट को लेकर आवंटन होना है उसको लेकर काम चल रहा है, तीन महीने से अलग अलग स्तर पर पार्टी के स्तर पर काम हो रहा है और जल्द ही सूचियां जो है आम आदमी पार्टी के उम्मीदवारों की आएंगी। और इसके साथ साथ इन्होंने सीधा चैलेंज जो है, चुनौती दी है सत्ताधारी दल भाजपा को और उसके साथ साथ कांग्रेस पार्टी की जो प्रमुख विपक्षी दल himachal में है कि वो इस विधानसभा चुनाव में जनता के बीच कैसे जाएं। वीडियो जर्नलिस्ट राज के साथ प्रदीप ठाकुर, shimla.